राधे राधे सभी को और आप सभी का स्वागत है मेरे YouTube channel creative study HK पर। सो महर्षि दयानंद यूनिवर्सिटी ने B.Ed और M.Ed रेगुलर प्रोग्राम के प्रोस्पेक्टस निकाल दिए हैं और प्रोस्पेक्टस में आप सभी को पता होता है कि क्या-क्या लिखा होता है, आपके एडमिशन के लिए कब ऑनलाइन स्टार्ट हो रहे हैं फॉर्म्स और फीस कितनी है कॉलेज की, प्राइवेट रेगुलर की, कितनी डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ सीट्स है, अबाउट यूनिवर्सिटीज़ और ऑनलाइन फॉर्म कैसे फिल किया जा सकता है और एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया क्या है। और मैं आपको यही बताने वाला हूँ B.Ed M.Ed में आप कैसे एडमिशन ले सकते हो, क्योंकि अभी फाइनल ईयर का रिजल्ट आना बाकी है, B S C B A जो MDU यूनिवर्सिटी है, और आप कैसे एडमिशन ले सकते हो क्योंकि डेट के हिसाब से, क्योंकि 2 से 23 में भरना है आपको। और M.Ed की बात की जाए, जब तक आपके B.Ed का फाइनल ईयर का रिजल्ट नहीं आता तो आप M.Ed में कैसे एडमिशन ले सकते हो, ये आप सबके दिमाग में होगा, चल रहा होगा। तो आपको सबको क्या करना है, लास्ट तक वीडियो देखना है। तो यूनिवर्सिटी कंटेंट की बात की जाए, मैंने आपको बता दिया की डेट्स, एडमिशन कब स्टार्ट हो रहे हैं, फीस स्ट्रक्चर सब गिवन है, डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ सीट्स। तो हम सबसे पहले डिस्ट्रीब्यू पहले ऑनलाइन प्रोग्राम जो है कब स्टार्ट किया जा रहा है MDU यूनिवर्सिटी द्वारा। सो आप देख सकते हो फेज़ वन की बात की जा रही है, key dates for online admission for B.Ed regular program, online availability of prospectus, online registration, remittance of registration fees as well as counseling fee of 1000 for general and 625 SCBC disabled person. तो आप देख सकते हो गवर्नमेंट एडेड जो कॉलेज है, गवर्नमेंट या गवर्नमेंट एडेड कॉलेज है, उनकी बात की जाए तो उनके लिए प्रोग्राम स्टार्ट हो रहा है ऑनलाइन फॉर्म का 2 से लेकर 23 तारीख तक। और जो दूसरे प्राइवेट एडेड कॉलेज है उनकी बात की जाए तो उनका जो है 2 से लेकर 10 की बात की जा रही है, 2 से लेकर 10 तारीख तक के लिए उनके लिए ओपन है, 2 से लेकर 10 की। सब बात की जाए, यहीं से आप डेट देख सकते हो, 2 से लेकर 23 नवंबर की बात की जा रही है। तो दो अभी फॉर्म जल्दी मत भरना क्योंकि अभी रिजल्ट नहीं आया है ग्रेजुएशन स्टूडेंट्स का, क्योंकि आपको उसी के बेस पे M.Ed में B.Ed में एडमिशन लेना है। सो आप वेट करिए, दो तेईस से पहले पहले आपका रिजल्ट जारी कर दिया जाएगा। अगर रिजल्ट जारी नहीं कर होता 23 से पहले तो यूनिवर्सिटी 23 तारीख जो लिखी हुई है यहाँ पे ये डेट एक्सटेंड कर देगी, क्योंकि उनको भी पूरी सीट फिल करनी है, तो वो ऐसा ज़रूर करेंगे। तो आप अभी जल्दी मत करो, अपना रिजल्ट आने दो, उसके बाद आप फॉर्म फिल करना। तो बात की जाए 10 से पहले ही रिजल्ट डिक्लेयर हो जाएगा।
ऑनलाइन चॉइस फिलिंग और ब्लॉकिंग फॉर्म फिल करना है, उसी के बीच में आप चॉइस भी फिल कर सकते हो। In between dates. Display of category wise merit list of applicant 25 को पहली लिस्ट लग जाएगी आपको। रिपोर्टिंग करनी है आपको 25 से लेकर 26 तक, और जो प्राइवेट की है 12 से लेकर 14 तक। Display of final merit list आपकी लगेगी 27 को और प्राइवेट की लगेगी 15 को। Allotment reporting schedule of government, government aided college of education. Online allotment of seats first round of counselling 28 को होगी, सेकंड राउंड ऑफ काउंसलिंग जो होगी 5 को होगी, और थर्ड राउंड ऑफ काउंसलिंग आपकी होगी 10 तारीख को। वेरिफिकेशन डॉक्यूमेंट सब आपका गिवन है, यहाँ पे आप देख सकते हो। Allotment reporting schedule S F S college of education, ये गवर्नमेंट एडेड कॉलेज है, और जो यहाँ पे गिवन है ये हमारे सेल्फ फाइनेंस कॉलेज की बात की जा रही है। यहाँ पे इनकी अलग डेट है अलॉटमेंट की। फेज़ टू की बात की जाए तो क्या चक्कर है इसमें। Fresh applicant of candidate with late fees thousand through admission counselling for B Ed regular programme S F S college. Online registration remit, अगर जिनका फिर नंबर नहीं आता है फर्स्ट सेकंड थर्ड में, अगर जो सीट बची होगी तो फिर आपको एक बार दोबारा से ऑनलाइन फॉर्म फिल करना होगा, फिर फिलिंग और लॉकिंग करनी होगी। डिस्प्ले होगी मेरिट लिस्ट छः तारीख को, फिर रिपोर्टिंग टाइम होगा डिस्पेंसरी में, display merit list after recalling dispensary if any received, फिर दोबारा से काउंसलिंग करवाई जाएगी। नो सेकंड है फिफ्टीन जनवरी और थर्ड काउंसलिंग है ट्वेंटी जनवरी। अब एम एड की बात की जाए, एम एड की और बी एड का रिजल्ट आप देख सकते हो। एम एड का Admission है जो दो से लेकर दस तक है, मतलब कि आठ दिसंबर तक है, तो आपका दस दिसंबर से पहले पहले रिजल्ट जारी कर दिया जाएगा बी एड का। तो सेम फीस वही है, और आप देख सकते हो राउंड ऑफ काउंसलिंग कब स्टार्ट है, सोलह, इक्कीस और लास्ट जो है थर्ड काउंसलिंग छब्बीस को है। सो फीस स्ट्रक्चर की बात की जाए यहाँ पे तो हम देखते हैं फीस स्ट्रक्चर क्या सिस्टम है। सो हम फीस स्ट्रक्चर की बात करते हैं। गवर्नमेंट, गवर्नमेंट एडेड कॉलेज की फ़ीस है जो बारह हज़ार है और self financing college of education की चवालीस हज़ार है। Above fee subjected to revision by State Admission and Fee Committee Haryana. In addition of the above fees, addition भी हो सकता है। Annual charges will be applicable is prescribed by university from time to time. Annual charge are under as. Annual charge की बात की जाए तो क्या-क्या चार्जेस हैं आप देख सकते हो। ग्रैंड टोटल फोर थाउजेंड कंप्लीट हो रहा है। और सेल्फ एम एड के लिए सेल्फ फाइनेंस कॉलेज ही है, सिर्फ गवर्नमेंट कॉलेज यहाँ पे नहीं है कोई भी। तो एम एड में जो फीस है वो thirty eight thousand five hundred है। और गवर्नमेंट चार्जेस देख सकते हो आप क्या है, amount of annual charges addition by.
सो हमारा सीट का हो गया। सो आपका पूरा प्रोसेस ये है, दो तारीख से आपके फॉर्म स्टार्ट हो गए हैं। अभी आप फिल मत करो क्योंकि आपका पहले रिजल्ट आने दो, फिर उसके बाद आप जल्दी मत करिए फॉर्म भरने की। अभी आपका रिजल्ट आ जाएगा, उसके बाद आप फॉर्म फिल करना और आपका एडमिशन आराम से होगा। या यूनिवर्सिटी डेट बढ़ा सकती है अगर रिजल्ट नहीं आया। बाकी आगे कॉलम में आपके सर्टिफिकेट दिए हैं किस हिसाब से होने चाहिए। सो, आपके और ये भी दिया हुआ है इसमें allotment of seat S C B C की कितनी है और अपने दोस्तों को आप शेयर कीजिए और जो भी चैनल पे न्यू है चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। धन्यवाद।